Hello guys, this is me the one and only your fitness brother Yadvendra Pal. बहुत सारे बातें करने हैं आपके साथ workout करते करते, और जो आज का हमारा workout है वो बाइसेप को लेकर है, बाइसेप पे है। आज की जो workout हमारा है उस workout में आपको पता है कि हम उन एक्सरसाइजेस को सिलेक्ट करते हैं जो कि आसानी से हर gym में उस वो इक्विपमेंट अलाउ करते हैं, वो इक्विपमेंट रहते हैं, ताकि उन एक्सरसाइजेज़ को हम आसानी से परफॉर्म कर सकें। तो आगे चलते हैं हम वीडियो में और देखते हैं वो कौन कौन सी एक्सरसाइजेज़ हैं जिनको मैंने सेलेक्ट किया है परफॉर्म करने के लिए और अपने बाइसेप को एक एक्स्ट्रा बूस्ट देने के लिए। Let's begin the chapter. So यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट workout है वो है बारबेल कर्ल। इसमें हमें इस बारबेल को लेना है, बारबेल रॉड को लेना है, या बेंड रॉड भी बोल सकते हैं, जो भी आप अपने लैंग्वेज में समझे, ठीक। उसको आपको लेके उसमें अपने वजन अनुसार जितना आपकी कैपेसिटी हो, बाइसेप की कैपेसिटी हो उठाने की, और ट्राई करिएगा कि पहला सेट हो वो लाइट वेट हो, ताकि क्योंकि ये पहली workout है और हमें अपने बाइसेप को अभी ट्रेन नहीं करना है, मतलब अपने बाइसेप को अभी हमें बस फोकस में लाना है कि हाँ अब तुम्हारे पे workout आने वाला है। मतलब लोड से पहले एक छोटा सा एक एक्सरसाइज टाइप करनी है जिसमें कि हम अपने बाइसेप को थोड़ा सा ट्रेन कर पाएँ, आगे workout के लिए बेहतर कर पाएँ। तो इसको इस चीज़ को हमें बहुत ही आराम से और बहुत ही परफेक्टली वे में ट्राई करना है। बाइसेप को स्क्वीज़ करना है और बाइसेप ब्राची मसल्स जो होती है, बाइसेप की ब्राची मसल्स, उसको स्क्वीज़ करना है और रिलैक्स करना है। ये हमारी जो है फर्स्ट workout है। जितना आराम से आप workout करेंगे उतना ही बेहतर होगा। टाइम टू टाइम आप अपना वजन बढ़ा सकते हैं। जो सेकंड workout है वो हमारा डंबल कर्ल है, जिसमें हमें डंबल से कुछ ऐसे परफॉर्म करना है। डंबल कभी भी आप अपने हैसियत से ज़्यादा ना उठाएं, जितना आपके बाइसेप और आपका अलाउ करता है बाइसेप उतना ही डंबल को ले, क्योंकि हमें डम बाइसेप के मसल्स को, बाइसेप ब्रोंकाई मसल्स को करना है ट्रेन, ठीक है। <laughs> The most disturbing element of my gym, ये वो हैं निर्भय यादव, जो कि हमेशा हमेशा हमें मुझे स्पेशली डिस्टर्ब करते रहते हैं हमारे workout के बीच में, ठीक है।
तो जोक्स अपार्ट, चलते हैं workout पर। तो जो हमको ये workout करना है इसमें हमें खास ध्यान देना है कि पहले तो इसका तीन सेट्स करने हैं दस से बारह रेपिटेशन के साथ। जैसे जैसे आप मैक्सिमम वेट ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, रेपिटेशन आप कम कर सकते हैं, लेकिन आपको मैक्सिमम रेपिटेशन जाना है लेके जहाँ तक आपका बाइसेप अलाउ करता है जाने को, ठीक है। वज़न आप हल्का सा कम कर सकते हैं, रेपिटेशन के मामले में मेरा कहना है कि वज़न आप हल्का सा कम कर दें, लेकिन रेपिटेशन बढ़ाए रहे हैं, ताकि जो रेपिटेशन पे आप मारते हैं ना, जो आपकी मसल ब्रेकडाउन होती है, जो भी जिस भी पार्ट का एक्सरसाइज कर रहे हैं, जिस भी मसल को ट्रेन कर रहे हैं, जो उस मसल्स में जब स्ट्रेन पड़ता है, वो मसल फाइबर जब ब्रेकडाउन होती है, तब तब कुछ मतलब होता है कि हाँ workout हुआ है। workout करने से, उठाने से मतलब नहीं है, उठा के जब भी ब्रोंक जो भी मसल्स हैं, जो भी जैसे आज बाइसेप मैं मार रहा हूँ, बाइसेप के मसल्स जो ब्रेकडाउन अगर नहीं होंगे, अगर हम पचास पचास किलो के डंबल उठाएं लेकिन हमारे बस बाइसेप के मसल्स पे वो प्रभाव न जाए, तो उस एक्सरसाइज का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो हमें वजन उतना उठाना है जितना हमारा बाइसेप अलाउ करता है और उसके हिसाब से हमें परफॉर्म करना है सेट्स। ध्यान रखना है कि जो हमारा मूवमेंट होगा बहुत ही स्लोली होगा और बहुत ही आराम से होगा। <laughs> सॉरी, पीछे मत ध्यान दीजिए, आप हमारे यहाँ ध्यान दीजिए, वो उनका तो काम ही है पूरी gym में पूरा workout के ड्यूरेशन तक पूरा डिस्टर्ब करना दूसरों को। हाँ, बात करते हैं तो उसको, इस workout को हमें जो डंबल कर्ल है इसको ऐसे परफॉर्म करना है और इस चीज़ को करके आप अपना बाइसेप को आ, एक अच्छा से इनहेंस कर सकते हैं अपना मिड workout ड्यूरेशन में, ठीक है। तो इससे हमारे बाइसेप का साइज आप आप डेफिनेटली बढ़ेगा और बाइसेप के मसल्स बहुत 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 ही ज़्यादा ट्रेन होते हैं और उससे ब्रेक डाउन होते हैं। जो तीसरी मस workout हमारा है वो है वन साइड होल्ड। जो डंबल कर्ल हमने किया था वो सेम workout है, लेकिन हमें इस बार डंबल को एक साइड से होल्ड रखना है ताकि जो दूसरा हाथ है हमारा वो भी पोजीशन पे रहे, इन the sense कि वो भी स्ट्रेन में रहे, ताकि जब हम उस हाथ से workout को करें तो उसको पंप करने के लिए हमें ज़्यादा रेपिटेशन करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक। तो ये workout जो हमारा है इसका भी हमें तीन सेट लगाने हैं, आप दो भी लगा सकते हैं, लेकिन अच्छा रहेगा कि आप तीन सेट लगाएं workout के और दस से बारह पंद्रह रेपिटेशन जितना आपसे मैक्सिमम रेपिटेशन हो जाए वो लेके जाने की कोशिश करें। जैसा कि आप देख सकते हैं ये मेरा दूसरा सेट है इस workout का और इसको हम बहुत ही स्लोली वे में परफॉर्म करेंगे। जो भी हमारा एक हाथ रहेगा वो नब्बे डिग्री अगर ना हो सके तो नब्बे डिग्री से थोड़ा सा नीचे इन the sense कि जो बीच के हमारा जो एंगल बनता है वो एबव नाइन्टी रहे और उसको हम परफॉर्म करें workout को ईजिली। ठीक है, तो workout को हमें बहुत ही आराम से करना है और दूसरे हाथ को हमें ध्यान रखना है कि हमारा हाथ स्ट्रेन होल्ड पे रहे। अब जैसे पिछला workout, पिछले हाथ का workout हो गया है, लेकिन फिर भी मैं उसको उठाया हूँ, उसको मुझे रखना नहीं है। जो भी workout होगा दोनों हैंड का, दोनों हाथ का workout सेम करना है हमें। सो, जो हमारा नेक्स्ट workout है लीवर प्रीचर कर्ल, आ, उसके लिए हमें कुछ ऐसे आ, इस मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। स्पेशली हर मस हर gym में ये मशीन अवेलेबल होती है और जिसमें ये हैंडल जो मैं पकड़ा हूँ वो ना भी हो तो वो जो भी है कुशन होता है जिस पे आप आसानी से बारबल कर्ल को रख के, जो मैंने पहले workout में परफॉर्म किया जिस चीज़ से, तो बारबल कर्ल रख के उससे आप आसानी से इस workout को परफॉर्म कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। जो भी हम workout इस मशीन पे मार रहे हैं बारबल कर्ल के साथ आप मारेंगे, मतलब कि आप उस workout को परफॉर्म करेंगे तो सेम आपका इफेक्ट जाएगा आपके बाइसेप मसल्स पे, और आपका बाइसेप मसल उतना ही ट्रेन होगा जितना आप इस मशीन से कर पा रहे हैं। तो हमें ध्यान रखना है स्पेशली कुछ कुछ बातों का। पहला बात, जब भी हम अपने बाइसेप को इस मशीन पे प्लेस करें तो हम देख सकते हैं मैं अपने बाइसेप को कुछ इन इनर साइड से निकाल रहा हूँ। ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि workout के पहले जब भी मैं इसको उठा रहा हूँ तो अपने बाइसेप को एक एंगल पे, उस एक डिग्री ऑफ एंगल पे उसको मोड़ रहा हूँ, ताकि जो हमारे बाइसेप के कर्ल मसल, अरे सॉरी, जो बाइसेप की ब्रोंकाई मसल्स हैं, ठीक है, बाइसेप ब्रोंकाई मसल्स हैं, वो मिड में आ जाएं, ताकि जब भी हम उस चीज़ को परफॉर्म करें तो सबसे ज़्यादा जो हमारा स्ट्रेन है, सबसे ज़्यादा मसल का ब्रेकडाउन है, उसी मसल्स में उसी मसल्स में हो और हम उसको एक अच्छा ट्रेन कर सकते हैं। यहाँ हमें ध्यान देना है ज़रूरत के हिसाब से हम अपने वज़न को हर सेट के बाद बढ़ाएंगे। तीन सेट मारना है, चौदह से पंद्रह रेपिटेशन मार सकते हैं। रेपिटेशन कम हो रहा है तो आप अपने हिसाब से रेपिटेशन कम मार सकते हैं, लेकिन जब तक आपका बाइसेप अलाउ करेगा मैक्सिमम से मैक्सिमम रेपिटेशन तक आप एक्सरसाइज को ले जाएंगे। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अपने वज़न को थोड़ा बढ़ा लिया हूँ, जो कि मतलब कि थोड़ा सा ज़्यादा वज़न हो गया है, लेकिन फिर भी हम इस workout को एक अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे। हमें workout को वही <clears throat> I am so sorry, ये वही भैया हैं जो कि बीच में आके उंगली कर रहे हैं। ठीक है, तो हरकतें हैं इनकी, तो क्या ही कर सकते हैं। एंड भैया मतलब कि रिश्ते में भैया हैं, तो ठीक है। और इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट workout है <laughs> नेक्स्ट workout इनको देख के हंसी आती है पहली बात, और gym में देख के गुस्सा आता है, मतलब कि हमेशा डिस्टर्ब कर रहता है।
रही भैया हैं, सपोर्टिव नेचर के हैं, अच्छे भैया हैं। तो जो नेक्स्ट हमारा workout है वो डंबल हैमर कर्ल है, जिसको हम कुछ इस प्रकार परफॉर्म करेंगे। इस workout में हमें ध्यान रखना है, हमें मतलब कि इस ये workout आप जानते हैं किस लिए है, ये workout हमारे बाइसेप मसल्स को और हमारे जो फोर आर्म मसल्स हैं इन दोनों को एक साथ ट्रेन करता है, ठीक है। तो इसके भी आप दो से तीन सेट लगा सकते हैं दस से बारह रेपिटेशन के साथ, और वेट आप अन, अपने अनुसार बढ़ा के बढ़ा घटा सकते हैं जब भी आपको जैसा आपका बाइसेप अलाउ करे। तो इससे हमारे फोर आर्म पे स्पेशली काफ़ी ज़्यादा ट्रेन आता है और हमारे फोर आर्म मसल्स में मसल्स के फाइबर्स में अच्छा खासा ब्रेकडाउन देखने को मिलता है, जैसे कि फोर आर्म में बढ़ोतरी देखी जा सकती है, पाई जाती है, ठीक है। और ये workout आप बाइसेप के साथ इसलिए मारते हैं क्योंकि इसमें आपका बाइसेप भी इन्वॉल्व होता है फोर आर्म के साथ साथ, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट workout पर। तो जो हमारा नेक्स्ट workout वो कुछ ऐसे है जिसको हमें कि जो रोप है जो रोप है जिससे हम अपने ट्राइसेप मसल्स को परफॉर्म करते हैं, इससे हम अपने फोर आर्म मसल्स को और बाइसेप मसल्स को हैमर कर्ल की तरह परफॉर्म करेंगे, जिससे कि हमारा बाइसेप और जो अपना फोर आर्म है वो दोनों कवर हो पाए एक साथ, ठीक है। तो इस इस परफॉर्म इस सॉरी इस workout के भी हमें तीन सेट्स लगाने हैं, दस से बारह रेपिटेशन आप इसके लगा सकते हैं हर सेट्स में। ध्यान देखिए हमको रखना इसमें है कि हमारा जो भी आ, एंगल है, इसमें आप देख सकते हैं मैंने हद से ज़्यादा थोड़ा वो उठा लिया है, तो आप थोड़ी ऐसी गलती ना करें। आ, इसमें आपको ध्यान रखना है कि जो भी हमारा हैंड है वो वो एक सौ अस्सी डिग्री खुले, एक सौ अस्सी डिग्री नहीं खुल रहा है तो भी एक सौ साठ डिग्री तक खुले और वापस आ, अच्छे से क्लोज हो पाए तीस डिग्री पे ऊपर, ठीक है। इसके बाद जो लास्ट workout हमारा बचता है उसको हमें टी बार से करना है और इसको हम परफॉर्म करेंगे अपने बाइसेप को लास्ट टाइम एक अच्छा सा बूस्ट पंप देने के लिए। तो ये था आज का workout, उम्मीद करता हूँ अच्छा होगा। अगर अच्छा है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। Thank you, धन्यवाद।